आज किसी ने मुझे कहा कि बहुत intellectuals जो अगरतला में रहते हैं, जो विद्वान लोग हैं, जो बड़े घर में रहते हैं, बड़े intellectuals अपने आपको बोलते हैं, अगरतला में रहते हैं, उनको पसंद नहीं है कि तिप्रा मौथा का बात, constitutional solution का, हमारा अधिकार का बात के बारे हम लोग क्यों बात कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि उनको oppose करना चाहिए, मैं अपने तिप्रासा लोगों को एक ही बात बोलना चाहता हूँ, यही रखम के लोग, जो intellectuals थे, जो विद्वान थे, जो लॉयर्स थे, जो अगरतला में रहत था, तो यही लोगों ने कहा था कि तिप्रा के जन जातियों को EDC नहीं मिलना चाहिए, यह लोग हमेशा इनको थोड़ा सा प्रॉब्लम रहेगा, जब तक हम, हम अपने लोगों के बारे कुछ अधिकार के बारे डिमांड करें, जिस दिन हमने अपने बारे डिमांड किया, ज़्यादा पैसा दे दो, या पोस्ट दे दो, तब इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिस दिन हम लोग अपने समाज के बारे, अपने दौफा के बारे कुछ डिमांड करते हैं, और गभर्मन सुनता है, तो इन लोगों को बहुत प्रॉब्लम होता है, ऐसा क्यों ह क्योंकि ये लोग चाहतें नहीं है कि हमारा नेक्स जनरेशन आगे बड़े, ये लोग नहीं चाहतें कि हमारा नेक्स जनरेशन किसी के साथ कॉम्पटिशन करे, ये लोग चाहते नहीं है कि हमारे घर में अच्छा सा एक परिवार हो जिसमें मा को भी हॉस्पिटल का सुविधा मिलता है बच्चा भी स्कूल जाता है और आपके पास भी नौकरी है ये लोग चाहते नहीं है कि हमारा जो जमीन है उसमें हमारा अधिकार जो पट्टा है जो हमारा जमीन हमारा हानी पुसा का है वो हमारे नाम में हो यह लोग नहीं चाहते हैं कि हम लोग आगे बढ़े तो यही लोग हैं जिनका कुछ प्रॉब्लम रहता है क्योंकि ये लोग नहीं चाहते कि आने वाले दिन में हम लोग आगे बढ़ें लेकिन आप लोग चिंता मत करो तीप्रा मौथा गवर्मेंट में बैठेगा नहीं तीप्रा मौथा गवर्मेंट में कैबिनेट पोस्ट नहीं लेगा और तीप्रा मौथा जब तक हम लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलता है हम लोग कोई पोस्ट में नहीं बैठेंगे जो गलती IPFT नहीं किया वो गलती हम लोग नहीं करेंगे हम लोग प्रेशर रखेंगे और अपने दोफा को अपने लोगों को आधिकार्दी की जाएंगे